प्रदेश सरकार द्वारा लाए जा रहे राइट टू हेल्थ बिल का आज प्रदेश भर में चिकिछ शको ने विरोध किया इस दौरान बिकानीर में भी निगीच शको ने कारी का वहिशकार किया और गांधी पार्क से कलेक्टिट तक रैली निकाल कर प्रदेशन किया नोभारत समाचार बिकानीर राजस्तान से सुरिष जैन की रिपोर्ट आज हम लोग सबसे पहले एक विरोध प्रदेशन अपना करेंगे यहां पर उसके बाद हम दिला क्लेक्टर के माध्यम से मुख्यमतरी महोदय को एक ज्यापन देंगे कि किस तरह हम चाहते हैं कि हमें शामिल किया जाए राइट अस्पिकल सारे प्राइवेट और नर्सिंग प्रपन करेंगे और इसका मुद्ध्ध यहां कि है कि यह कि सरकार करना थियाऔर इस अर्नानागरिय मोलिक अशार अगर आज हम बारत के नागरी की नहीं ए मैं मौलिक दिकार उन्चित चाह रहा है मैं डॉक्तर विकास पारिक भीकानेर, आप सब लोगों को यह थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा कि आज जो हम लोग यह अंदुलन कर रहे हैं, यह राइट टु हेल्थ बिल के विरोध में अंदुलन किया जा रहा है, सरकार एक बिल लेके आना चाहती है, जिसका नाम है राइट टु हेल्थ बिल की आउशक्ता क्या पड़ी, जब राइट टु हेल्थ तो स्वास्ते का अधिकार तो मौली का अधिकार है, जो होना चाहिए, वैसे भी उसके लिए कोई बिल लाने की ज़रूरत नहीं है, यह तो उसी तरह से हो गया, जैसे कि अगर आप राइट टु हेल्थ के अंदर पिशेंट या जो नागरिक हैं राजदान के वो किसी भी अस्पताल में जाएं, चाहे वो उस विबाग की विशेशक्यता रखती है, चाहे नहीं रखती है, उन्होंने इमर्जेंसी वर्ड को कोई भी क्लेरिफाई नहीं किया है, कि इमर्जेंसी क्या प्रकार के बावन प्रकार के उनके कानून लगे हैं, तो वो जो नीची अस्पतार चलाने वाले चिकित्सक हैं, वो कैसे इसको मैनेज करेंगे, दूसरा मैं चाहनगा कि सरकार राइट टू हेल्थ बिल इसलिए ला रही है, हमेसा लगता है, कि वो अपनी जिम्मेदारी नी हम नहीं है, तो कम से कम सबसे पहले उनको सुधार है, सारा बोज जो है चिकित्सका का आज भी 65% पेशेंट लोड लेने वाली संस्ता हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल से हैं, और वो प्राइवेट हॉस्पिटल तो अपना काम करी रही है, और इस बिल के माद्यम से तो इस तो किल बिल बन जाएगा, इस तरह से इसमें इस तरह की प्रावदान हैं कि अगर हमारे हॉस्पिटल के अंदर कोई निरिक्षयन करने आता है, जो स्टेट लेवल कमेटी या डिस्टिक लेवल कमेटी जो भी आती है, वो निरिक्षयन करके हमारे हॉस्पिटल को बंद करव कि जब आप गर बना रहे हैं तो किसी नाही को उलते हैं कि बताइए यार इसमें कि ती इंट लगाओं या कैसे बनुआओं या किस है नीव खुदवाओं जिसका काम है उसी को पूझे ना इसा कैसे मुझसे आप कैसे भूझ सकते होगे मेरे को इंकम टैक्स रिटर्न कैसे फाइल करना उसी तरह से बात होगी कि